पंडित नेहरू जी ने तो असम को टाटा बाय बाय बोल दी थी। My heart goes out to Assam, to the people of Assam. आप तो उसी दिन छोड़ के बैठ गए थे। आपके लिए देश का कोई टुकड़ा चला जाए आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। अक्साई चीन का एरिया चलेगा आपको तब भी कोई फर्क नहीं पड़ा। आप हिंदू चीनी भाई भाई करते रहे और अब भी जाकर आप राजीव गांधी फाउंडेशन में उसी चाइना से पैसा लेते हो और देश को जवाब नहीं देते हो। अब मैं 1966 की बात करता हूं। मिजोरम में किसने बम फेंकवाए थे, किसकी दादी थी? श्रीमान राहुल गांधी जी, जवाब दीजिए देश को। मिजोरम में बम फेंकवा के हजारों लोगों की हत्या किसने करवाई थी? क्या आप इंदिरा गांधी जी के निर्णयों को लेकर अभी नहीं बताओगे? जब आपसे आज मीडिया ने सवाल पूछा तो आप कन्नी काट के परली तरफ निकल गए। इतिहास गवाह है, ये मणिपुर में नफरत का बीज बोने वाली कांग्रेस पार्टी है। मिजोरम में 1966 में बम फेंकवाने वाली उस समय की कांग्रेस की सरकार और श्रीमती इंदिरा गांधी जी। और मैं अगर बात करूं 1997 की, तो एक साल तक मणिपुर जलता रहा। किसकी सरकार थी, किसका समर्थन था? और यही नहीं, 2011 में राहुल जी आप तो तब सांसद थे, दो दो हजार रुपए लीटर पेट्रोल बिका मणिपुर में, कितने महीने बंद रहा मणिपुर, जलता रहा। और इन सालों का अगर आप हिसाब लगाओगे कांग्रेस के शासनकाल में नॉर्थ-ईस्ट के कितने राज्यों में कितने हजार लोग मारे गए, उस खून से किसी का हाथ लथपथ है तो कांग्रेस पार्टी का हाथ लथपथ है। यह खूनी पंजा जिसका जवाब आप नहीं दे पाते हो, ये निर्णय आपके जो देश इतिहास को भूल नहीं पा रहा, क्योंकि नफरत के बीज आप लोगों ने बोए थे। नॉर्थ-ईस्ट बम बंद और ब्लास्ट के लिए ही जाना जाता था। बम बंद और ब्लास्ट के लिए नॉर्थ-ईस्ट जाना जाता था कांग्रेस की सरकारों में। लुक ईस्ट पॉलिसी थी आपकी, देखते रहते थे। मोदी जी ने आके एक्ट ईस्ट पॉलिसी चलाई है। जितने पिछले 60 सालों में आपके प्रधानमंत्री जितनी बार नॉर्थ-ईस्ट नहीं गए, उससे ज्यादा नरेंद्र मोदी जी नॉर्थ-ईस्ट गए भी, नॉर्थ-ईस्ट के विकास के लिए कदम भी उठाए। आपको तो 75 साल में कोई ऐसा नहीं आया जिसको भारत रत्न आप वहां से दे सकते थे। भारत सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत रत्न भी वहां पर देने का काम किया, पद्म श्री से लेकर पद्म विभूषण तक देने का काम किया। लेकिन आखिरकार आपको तो नफरत के बीज बोने की आदत है, राजनीतिक लाभ उठाना है। आपका हाल भी श्रीमान राहुल गांधी जी वैसा ही है।
जैसे बिन पानी मछली तड़पती है ना, आप भी बिन सत्ता के वैसे ही तड़प रहे हो। कुछ भी बोलते हो देश के खिलाफ, भारत माता के खिलाफ। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा। और जब अमित भाई ने यहां पर बताया, गृह मंत्री जी ने, कि कैसे आजादी के बाद 2014 तक कोई फेंसिंग नॉर्थ-ईस्ट में, मणिपुर में नहीं की गई थी, पूरा बॉर्डर खुला होता था, 40 किलोमीटर तक अंदर आने देते थे। तब तो आपका कोई नेता वहां खड़ा होकर नहीं बोला। हमारी सरकार ने फेंसिंग भी शुरू करवाई है, करवा भी दी, अब आगे भी जारी है। और यही नहीं, जिस तरह से आपने टिप्पणी की कि एक समाज के अगर पुलिसकर्मी साथ में होंगे तो दूसरा समाज, अगर दो ट्राइब की लड़ाई है, हम सबका प्रयास होना चाहिए कि उसमें आग में घी ना डालें, जो कांग्रेस पार्टी करती है आग में घी डालने का और नम, जले पे नमक छिड़कने का काम आप करते हो। वहां आप मरहम लगाने नहीं गए थे, आग में घी डालने गए थे। ये कांग्रेस पार्टी की पुरानी सोच है, बांटो और राज करो। अकाल तख्त पर भी आप लोगों ने ही वो कार्रवाई करवाई थी, श्री, श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने। राहुल गांधी जी जवाब दीजिए देश को। हजारों सिख परिवारों के कत्लेआम, अपनी उनकी हत्याओं में जो जान गई, तब आपके पिता पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी ने कहा, बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। आपके लिए हजारों सिखों की हत्याएं कुछ नहीं थी। दर्द हुआ था रा, रा, राहुल जी? राजीव जी की स्टेटमेंट से लगता नहीं कभी दर्द हुआ होगा। और मैं एक बात आपसे और कहना चाहता हूं, भारत सरकार ने हर वो कदम उठाया है जो शांति की दिशा में हो। आपकी सरकारों में तो ना कभी प्रधानमंत्री गए, ना कभी गृह मंत्री गए, ना कभी गृह राज्य मंत्री गए। यहां तक कि पार्लियामेंट के अंदर भी कांग्रेस के सरकारों में केवल गृह राज्य मंत्री ने एक स्टेटमेंट दी थी। हम पहले दिन से प्रधानमंत्री जी ने कहा हम चर्चा के लिए तैयार हैं। गृह मंत्री जी ने पहले दिन से कहा और चिट्ठी लिखकर कहा आपके नेताओं को हम चर्चा के लिए तैयार हैं। कांग्रेस पार्टी चर्चा से क्यों भाग रही थी? कांग्रेस का काला इतिहास, कांग्रेस का खूनी पंजा ये देश के सामने नजर आता था कि कैसी इन्होंने सरकारें चलाई, हजारों लोगों की हत्याएं कैसे हुई, कैसे नॉर्थ-ईस्ट को जलाते थे और अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकते थे। आज शर्म आनी चाहिए राहुल गांधी जी आपको कि आप 13 बार लॉन्च होने के बाद भी फेल हो गए और फेलियर के बाद दूसरा फेलियर, और अब इस स्थिति में आप आकर खड़े हो गए कि भारत माता की हत्या की बात करते हो।